दोस्तों आज की वीडियो में बात करूंगा मैं CCTV Camera के बारे में। इसका प्रॉपर तरीके से इंस्टॉलेशन आपको सिखाऊंगा। जब भी हम किसी इंडस्ट्री में जाते हैं अपना इंटरव्यू देने के लिए और हम अपने रिज्यूम या सीवी में लिखते हैं CCTV Camera के बारे में, तो हमारा सिलेक्शन का चांस और ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि हर कंपनी चाहती है कि हमारा एक ही बंदा सारे काम कर ले। दोस्तों कैमरा हमारे कई टाइप के होते हैं जिनके ऊपर मैं आगे डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। अभी सिर्फ हम डोम कैमरा और बुलेट कैमरा की बात करेंगे जो इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा यूज होते हैं। दोस्तों जो CCTV Camera को रिकॉर्ड करने वाला डिवाइस होता है इसको हम डिजिटल वीडियो रिकॉर्डर DVR कहते हैं। और अगर हमारे आईपी कैमरे लगे हुए हैं तो इसको रिकॉर्ड करने के लिए हम NVR का इस्तेमाल करते हैं, जिसको नेटवर्क वीडियो रिकॉर्डर बोला जाता है। दोस्तों जो हमारा DVR और NVR होता है इसमें हमें चार कैमरों का सेट मिलता है। उसके बाद हमें आठ चैनल का DVR, सोलह का और फिर बत्तीस का, ऐसे करके हमें मार्केट में DVR मिलते हैं। ये जो हमारा DVR technology है काफ़ी सस्ता है हमारा NVR के कंपैरिजन में। सबसे पहले अब हम कनेक्शन करना समझ लेते हैं, अपना कैमरा और DVR में कैसे कनेक्शन किए जाते हैं। यहाँ नीचे मैंने आपको एक मॉनिटर दिखाया हुआ है जहाँ कैमरों के डिस्प्ले शो होगी। मॉनिटर से ऊपर मेरा DVR लगा हुआ है जिसका फ्रंट और बैक व्यू दोनों दिखाए हुए हैं मैंने। इसमें पीछे आप देखेंगे तो हमें चार वीडियो के पोर्ट मिल रहे हैं, क्योंकि ये चार चैनल का DVR है और चार पोर्ट ही हमें ऑडियो के लिए मिल रहे हैं। हर एक DVR में हमें चार पोर्ट ऑडियो के लिए नहीं मिलते हैं, एक या दो ही पोर्ट ऑडियो के लिए मिलते हैं। तो आपको अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से चूज करना है कि कौन सा DVR लेना है। आपको सभी कैमरों का ऑडियो भी रिकॉर्ड करना है या सिर्फ वीडियो वीडियो रिकॉर्ड करना है। <laughs> दोस्तों मॉनिटर के लेफ्ट हैंड पे हम एक पावर सप्लाई लगा देते हैं पाँच एम्पियर का, जो हमारे चार कैमरों के लिए है। अगर हम आठ चैनल का DVR लेते हम तो बारह वोल्ट दस एम्पियर का पावर सप्लाई लगाते। अगर हमारा सोलह चैनल का DVR होता तो हम बीस एम्पियर का पावर सप्लाई लगाते। अगर हमारा बत्तीस चैनल का होता तो बीस बीस एम्पियर का हम दो पावर सप्लाई लगा देते हमारे कैमरा के लिए। दोस्तों सबसे ऊपर मैं एक बोर्ड लगा दूंगा अपना पावर सप्लाई देने के लिए, और यही बोर्ड से एक प्लग टॉप के ज़रिए मैं सप्लाई दे दूंगा अपने LED monitor को। दूसरा प्लग टॉप जाएगा मेरा जो मेरा DVR लगा है इसके अंदर, और तीसरा प्लग टॉप जाएगा मेरा जो हमने पावर सप्लाई लगा के रखी है इसके अंदर। तो तीनों को हमें 220 वोल्ट का सप्लाई मिल जाएगा, हमारा तीनों डिवाइस ऑपरेट हो जाएंगे। अब DVR में हमें कैसे अपना हार्ड डिस्क इंस्टॉल करना है वो समझा देता हूँ, उसके बाद हम कनेक्शन समझेंगे। इसके सारे स्क्रू को खोल करके मैं अलग कर लेता हूँ। टोटली इसमें सिक्स स्क्रू हैं। स्क्रू मैंने खोल के अलग कर लिए हैं। नीचे देखेंगे आप इसका मदरबोर्ड है, ये इसका पावर केबल है जो हमें हार्ड डिस्क में लगाना है, और दूसरा वाला हमारा साटा केबल है। तो अपना हार्ड डिस्क को पहले इसके अंदर इंस्टॉल कर लेता हूँ। अभी आप देखेंगे कि मैंने हार्ड डिस्क के ऊपर जो स्क्रू होते हैं उनको खोल के अलग रख लिया था, और इसमें ऊपर से बारी बारी से एक एक स्क्रू लगा करके अपना हार्ड डिस्क को टाइट कर दूंगा।
अभी हार्ड डिस्क को मैंने इसमें फिक्स कर लिया है चारों स्क्रू लगा करके। अब इसका जो केबल है कनेक्शन का, वो केबल फिक्स कर लेते हैं और फिर से हमारे सारे स्क्रू लगा करके हम इस बॉक्स को दोबारा से बंद कर देंगे। अभी हम अपना कनेक्शन करना सीख लेते हैं। यहाँ मैं एक डोम कैमरा लगा के दिखाऊंगा आपको और दूसरा एक बुलेट कैमरा लगा के दिखाऊंगा। जो हमारे कैमरा होते हैं उनसे जो कनेक्टर निकले हुए होते हैं, इसमें से एक डीसी कनेक्टर होता है जहाँ हम कैमरा को सप्लाई देते हैं और दूसरा हमारा एक बीएनसी फीमेल कनेक्टर होता है। तो हम मार्केट में देखेंगे कई सारे हमें बीएनसी मेल कनेक्टर मिलते हैं जो आपको डिस्प्ले पे दिखा रहा हूँ। इनको जोड़ देते हैं हम कॉक्सिल केबल के साथ। कॉक्सिल केबल हमें two plus one, three plus one और फोर प्लस वन में मिलती है। अगर हमें माइक नहीं लगाना अपना कैमरा के साथ तो हम टू प्लस वन वाला तार डालना चाहिए। अगर हम माइक को भी लगाते हैं कैमरा के साथ में तब हमें थ्री प्लस वन वाला वायर लगाना चाहिए। अगर दोस्तों हम दस कैमरे लगा रहे हैं या चार कैमरे लगा रहे हैं तो उतने ही हमें तार लेके आने पड़ते हैं डीवीआर से। तो यहाँ मैंने एक तार दिखाया थ्री प्लस वन में, एक यहाँ डीसी पिन दिखा दिया, बीएनसी कनेक्टर और एक यहाँ पर मैं माइक दिखा रहा हूँ। अब इनके सबके कनेक्शन करके दिखा देता हूँ। जो हमारा थ्री प्लस वन केबल में रेड वायर है इसको डीसी पिन के रेड में जोड़ देंगे और थ्री प्लस वन वाले तार से ब्लैक वायर को हम डीसी पिन के ब्लैक में जोड़ देंगे। ऐसे ही हमें सेम जो हमारा मोटा वाला एक तार है जो सफ़ेद कलर का है जिसके ऊपर जाली लगी हुई है, इसको बीएनसी कनेक्टर में भी दो तार होते हैं, तो जो बीच में कॉपर वाला वायर है उसको एक रेड वाले में जोड़ देंगे और ब्लैक वाले में जोड़ देंगे हम अपना जो हमारी जाली है ये वाला तार बीएनसी पिन के। अब जो दोस्तों हमारा माइक है, इसके माइक के सफ़ेद वाले तार से आउटपुट ले जाके ग्रीन वाले तार में जोड़ देंगे, क्योंकि माइक से जो आवाज़ जाएगी वो हमारे ग्रीन वाले तार में जाएगी। और माइक को सप्लाई देने के लिए जो हमने डीसी पिन में लाल और ब्लैक दो तार लगाए हैं वही रेड और ब्लैक हम अपने माइक में लगा देंगे। अब जो हमारा कैमरे के कनेक्टर हैं वो कैमरे के कनेक्टर जो हमने बनाए हुए कनेक्टर हैं इनके साथ फिक्स कर देंगे तो हमारा कैमरा और माइक का कनेक्शन हो गया है। अब हम अपने आ जाते हैं इधर डीवीआर की तरफ। दोस्तों जब आप कैमरे की प्रैक्टिकली wiring कर रहे होंगे तब आपका डीवीआर तक ये कॉक्सिल वायर आया होगा, लेकिन अभी मैं आपको इसको थोड़ा सा बढ़ा करके दिखा देता हूँ, डीवीआर की तरफ भी बढ़ा लेता हूँ और इधर भी आपको कनेक्टर बना के दिखा देता हूँ। यहाँ एक डीवीआर वाली साइड पर पावर सप्लाई भी लगी होती है जो हमारे कैमरे को सप्लाई देती है। जैसे हमने अपना कैमरे वाली साइड में बीएनसी कनेक्टर बनाया था, एज it is अपना डीवीआर वाली साइड में भी हम बीएनसी कनेक्टर बना देंगे। जो कॉपर वाला सफ़ेद तार के अंदर कॉपर वाला वायर है इसको बीएनसी कनेक्टर के रेड में जोड़ देंगे और ऊपर जो जाली है इसको ब्लैक में जोड़ देंगे। और उधर जो हमने माइक लगाया हुआ है इसके लिए भी हमें एक बीएनसी कनेक्टर बनाना पड़ेगा। तो जो ग्रीन वाला तार है इसको बीएनसी कनेक्टर के रेड वाले में जोड़ देंगे और बीएनसी के ब्लैक वाले पे हम टैप लगा के छोड़ देंगे। हमारा जो वॉइस है वो रिकॉर्ड होता रहेगा। अब जो हमारे दो तार बचे हुए हैं एक रेड वायर एक ब्लैक वायर है। इसको जो हमारा पावर सप्लाई लगी हुई है एस एम पी एस, इसके पॉजिटिव और नेगेटिव वायर पर जोड़ देंगे। इसका मेन जो वायर होता है उसमें हमने 220 वोल्ट का सप्लाई दे दिया है। दोस्तों कनेक्शन कैसे किए जाते हैं, कनेक्टर कैसे बनाया जाता है, ये प्रॉपर तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। वापस आ जाते हैं हम प्रोजेक्ट की तरफ जहां हम पीछे काम कर रहे थे। अब जितने भी हम कैमरे लगाएंगे 4, 6, 8, 10, सबसे एक एक तार खींच के लाएंगे अपने डीवीआर तक। यहाँ मैंने सिर्फ आपको दो कैमरे लगा करके दिखाए थे, आप चाहें उतने कैमरे लगा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी डाउट रह गया है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। ये CCTV सीरीज का हमारा पहला वीडियो है, इसके बाद लगातार 5-6 वीडियो आएंगे CCTV पर। जल्दी ही मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।